नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि धनतेरस पे जो हम झाड़ू लाते हैं उसका पूजन हमें किस प्रकार से करना होता है, क्या-क्या सामग्री की आवश्यकता होती है और प्रॉपर तरीके से हम किस प्रकार से झाड़ू का पूजन करें। तो दोस्तों, इस झाड़ू से संबंधित जो भी सारे नियम और सावधानियां हैं उससे संबंधित वीडियो मैंने चैनल पर डाली हुई है पहले से ही, उसे आप वहाँ से देख सकते हैं। उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो दोस्तों, हमारे हिंदू धर्म में झाड़ू को माँ लक्ष्मी का स्वरूप माना जाता है। तो झाड़ू हमें कृष्ण पक्ष में खरीदनी चाहिए और दिनों के हिसाब से देखें तो मंगलवार, शनिवार, रविवार और अमावस्या के दिन हम झाड़ू खरीद सकते हैं। ये बेहद शुभ मानी जाती है और जब हम धनतेरस के दिन झाड़ू खरीद करके लेके आएँ तो वो हमें छिपा करके ले करके आनी चाहिए ताकि कोई हमें टोके ना कि हम झाड़ू लेकर के आ रहे हैं। तो दोस्तों, झाड़ू नेगेटिविटी को निकाल करके पॉजिटिविटी घर में लाती है, इसीलिए इसे लक्ष्मी का रूप माना जाता है। वास्तुशास्त्र के अनुसार झाड़ू और लक्ष्मी जी का बहुत ही ज़्यादा गहरा संबंध माना माना गया है। सही ढंग से झाड़ू घर लाने और उससे संबंधित नियमों का पालन से लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होती है। झाड़ू को पैर लगाना, उसे उलांघना और ठोकरें मारना आदि बहुत ही ज़्यादा हमारे जीवन में कष्ट का कष्टकारी परिस्थितियाँ पैदा कर सकता है। रोगों को दूर करने वाली शीतला माता के हाथों में भी आप देखेंगे कि झाड़ू है, इसलिए झाड़ू के महत्व को समझते हुए झाड़ू के कुछ नियमों का पालन हमें अवश्य करना चाहिए। झाड़ू जब पुरानी और जर्जर हालत में हो जाती है तो खुद एक कचरा बन जाती है, तो फिर वह घर का कचरा कैसे साफ़ करेगी? तो उसे घर से हमें निकाल देना चाहिए, बाहर कर देना चाहिए। तो उसके लिए भी एक नियम बताया जाता है, अमावस्या या शनिवार को ही हमें झाड़ू को फेंकना चाहिए। आप चाहें तो दिवाली से अगले दिन, होली से अगले दिन, ग्रहण के बाद टूटी हुई झाड़ू को आप फेंक सकते हैं। भूल कर भी एकादशी में, शुक्रवार में, गुरुवार में, कोई भी लक्ष्मी पूजन का जो भी दिन होता है उस दिन हमें झाड़ू को नहीं फेंकना चाहिए। दोस्तों, धनतेरस के दिन कोई भी वार पड़ रहा हो, हम झाड़ू ज़रूर खरीद कर हमें लानी चाहिए, क्योंकि धनतेरस के दिन झाड़ू खरीदना बेहद शुभ माना जाता है। तो दोस्तों देखिए, मैंने एक पटा ले लिया है, उसके ऊपर इस तरीके से रंगोली बना ली है, पुष्प लगा दिए हैं। तो आप चाहें तो ये पूजन आप ज़मीन में भी कर सकते हैं। ज़मीन को आप थोड़ा सा गेरू से लीप लें या फिर गोबर से लीप लें, वहाँ पर आप झाड़ू का पूजन कर सकते हैं। तो ये देखिए, हम एक झाड़ू लेकर के आए हैं, ये फूल झाड़ू है। आप फूल झाड़ू खरीद सकते हैं, सीकों वाली झाड़ू खरीद सकते हैं या फिर आप जूट वाली झाड़ू भी खरीद सकते हैं। लेकिन धनतेरस के दिन हमें प्लास्टिक की झाड़ू भूल कर भी नहीं लानी चाहिए, उसे शुभ नहीं माना जाता है। तो दोस्तों, ये जो पूजन है कुछ तो धनतेरस के दिन करते हैं और कोई कोई लोग इसे दीपावली वाले दिन भी कर, करते हैं। तो दोनों ही दिन शुभ होते हैं, आप किसी भी दिन कर सकते हैं झाड़ू का पूजन। तो इसे पैकेट में से निकाल करके ही हम पूजन करेंगे।
तो दोस्तों, झाड़ू को घर में हमेशा हमें छिपा करके ही रखना चाहिए और झाड़ू को सदैव हमें लिटा करके ही रखना चाहिए, उसे खड़ा करके नहीं रखना चाहिए और झाड़ू को सदैव बांध कर रखना चाहिए, वो खुली हुई नहीं होनी चाहिए और ख़राब झाड़ू को हमें घर से तुरंत ही हटा देना चाहिए। तो देखिए, झाड़ू को हमने पटा के ऊपर रख दिया है। उसके बाद हम शुद्धिकरण के लिए तीन बार इस तरीके से हाथ में जल लेकर के इस पर छींटा देंगे, इससे शुद्धिकरण हो जाएगा। और इसके बाद में ये देखिए, हम इस पर रोली लगा देंगे, अच्छी तरीके से रोली लगाएंगे। तो झाड़ू को माँ लक्ष्मी का स्वरूप क्यों माना जाता है दोस्तों? अब इसमें समझने वाली बात यह है कि झाड़ू जो है वो स्वच्छता का प्रतीक है। स्वयं माँ शीतला भी अपने हाथ में इसे धारण करती हैं। तो देखिए, मैंने अक्षत, रोली, चंदन सब अर्पित कर दिया है। इसके बाद में हम इसके ऊपर कलावा बांध देंगे। और तो दोस्तों, जहाँ पर सफाई स्वच्छता रहती है वहीं पर माँ लक्ष्मी का वास होता है। तो इसलिए झाड़ू की हम पूजन करते हैं। ये हमारे सनातन धर्म की बहुत ही एक तरीके से बहुत ही अच्छी व्यवस्था है कि हम हर उस चीज़ का पूजन करते हैं जो हमारे जीवन से संबंधित होती है। तो ये देखिए, अब हम इसके बाद उस पुष्प अर्पित कर देंगे। कोई भी पुष्प आप अर्पित कर सकते हैं। और इसके बाद में हम माला को धूप दीप दिखाएंगे, उनका एक तरीके से आरती उतारेंगे। तो देखिए इस तरीके से। और तो दोस्तों, ये माँ लक्ष्मी के का स्वरूप मानकर ही आज हम इनका पूजन कर रहे हैं। तो इसके बाद में हम धूप दीप दिखा देंगे और जो भी भोग प्रसाद आपने रखा हो वो यहाँ पर रख देंगे। तो बहुत ही आसान विधि है झाड़ू का पूजन करने की। तो दोस्तों, उम्मीद करती हूँ कि वीडियो आपको ज्ञानवर्धक लगा होगा। ज्ञानवर्धक लगा है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें।